हे फुरीज, वेलकम टू किरन्स क्वीजिन किशन, तो आज में बना रही हूँ चासनी वाली गुजिया, जिसे सौफ्ट मावा गुजिया या फिर करंजी भी कहते हैं, ये स्पेशली दिवाली और होली पे बनाई जाती है, वैसे ये त्टी टेस्टी बनती है कि आप इसे कप ड्राइफ्रूट्स जिसको मैंने फानली चॉप्ड कर लिया है, ये मिक्स ड्राइफ्रूट्स हैं, बादाम, काजू, पिस्ता, किस्मिस और मैंने ली है चारोली, मैं हाँ पे ड्राइफ्रूट्स को इसलिए सेक रही हूँ ताकि हम गुजिया को लॉंग टाइम तक अच्छा आता है, तो स्लो फ्लेम पे 2-3 मिनट आप ड्राइफ्रूट्स को सेक ले, उसके बाद आपको इसमें डालना है, हाफ कप नारियल का बूरा, जिसे डेजिकेटेड कोकोनेट भी कहते हैं, तो यहां पे आपको नारियल का बूरा ही यूज करना है, और इसे स्लो फ् चेंज हो गया है, आप यहां पे वो सुका जो गोटा आता है, नारियल उसको पीस के ना ले, सुका गोटा यूज करने से जो टेस्ट है इतना अच्छा नहीं आएगा, तो इसे में एक बोल में खाली कर देती हूं, और सेम कड़ाई में यहां पे यूज कर रही हूं, उसमे तरह चलाते वे सेखेंगे, कंडिनुईसली आप चलाते रहें, नहीं तो जो कड़ाई के बेस में मावा जो है चिपक जाएगा, तो यह देखे हमारा जो मावा है, बहुत अच्छे से से शेक रहा है, थोड़ा सा गल भी गया है, मावा को आपको सिर्फ और सिर्फ सान्थ सा ठंडा होने के बाद ही हम इसके अंदर ड्राइ फ्रूट्स और पीसी भी शोगर डालेंगे, तो आब मैं इसमें डाल रही हो, वन टीबल स्पून ग्राइ रोस पेटल्स सुकी गुलाब की पतिया, दस से बारा सैफ्रॉन थ्रेड्स, केसर, वन टीश्पून इलाइची तो अभी हमारा जो मावा है वो बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है, तो अब मैं इसके अंदर मिला रही हूँ, वन कप प्लस टीबल स्पून पीसीवी शोगर, शोगर को आप घर पे ही पीस ले, मिक्सर जार में और फिर इसमें डाल दे, बस मावा जो है बहुत अच्छे स ठंडा होना चाहिए जब आप इसमें शोगर डालते हैं, तो यह देखे मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है, और हमारे गुजिया के स्टफिंग रेडी है, इसे हम रख देते हैं साइड में और बाकी की प्रिपरेशन कर लेते हैं, तो गुजिया के लिए सबसे अदर गी डालना है, गी से काफी खस्ता बनते हैं, गुजिया ओयल से गुजिया इतना अच्छे नहीं बनेंगे, अब इन सभी चीजों को हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, इसको आपको इतना अच्छे से मसलना है, मतलब मिक्स करना है, कि इसका जो टेक्शर है वो दर डाला है वो एकदम पॉफेक्ट है अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ हलका सा गुन-गुना पानी आटा लगाते समय आपको पानी जो है थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है एक साथ सारा पानी नहीं डाले जरूत के अनुसार हम इसमें पानी डालेंगे दो कप मैदे में हाफ कप पानी जो है लग जाता है मेक शूर कि आप हाफ कप से पानी ज्यादा यूज नहीं करें तो यह दिखे हमारा जो डो है लगए रैडी हो गया है तो इसको दो मिनट तक हम इसी तरह जो है मसलते रहेंगे मसलना इसे बहुत ज़ादा जरूरी है और यह हमारा डो लग इसे आप skip नहीं करें इसे जो हमारा डो है वो काफी स्मूध हो जाएगा तो यहां पर मैंने डो को बहुत अच्छे से मसल लिया है फिर इसके हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे तो यह दिखिए इस तरह आपको जो है पेड़े बना लेने हैं बहुत ज्यादा बड़े अजि नहीं बनाएगा तो इसी तरह हम सारे जो पेड़े है बनागे रैड़ी कर लेते हैं और यहां पर मैंने ले लिया है एक चकला, चकले पर हम रखेंगे पेड़ा और उसे बेल लेते हैं बेलते समय आपको इस बात का धियान रखना है कि आपको इसे रोटी जितना मोट बैलना है, बहुत जादा पतला नहीं बैले, अगर आप जादा पतला बेलेंगे और फिर जब हम इसकी गुजिया बनाएंगे, तो जब हम इसे चास्टनी में डालेंगे तो ये फर्ट जाएगा, तो ये दीखे, मैंने इसको इतना मोटा रखा है, और सारी गुजिया हमारी एक जैसी बने एक साइस की बने इसलिए मैं यहाँ पर यह इस तरह का बोल यूज़ कर रही हूँ इसे कट करने के लिए तो एक्स्टर डू साइड से निकाल दे तो अब जल्दी से हमारी जो गुजिया है उसको स्टफ कर लेते हैं तो यहाँ पर यह हमारा मावा और ड्राइफ्रूट का मिक्षर है रेडी तो मैं यहाँ पर वन टीबल स्पून डाल रही हूँ वन टीबल स्पून तो आपको डालना ही है मिक्षर को उसके बाद हम साइड में इसके दिखे पानी लगाएंगे तो एक बोल में बानी ले लीजिए पानी लगानी से यह होगा कि जब हम इस गुजिया को बनाएंगे इसको पैक करेंगे तो फ्राह होते समय यह गुजिया जो है खुलेगी नहीं और स्टाफिंग बाहर नहीं आगे की हम जो है डिजाइन बना लेते हैं, तो अच्छे से प्रेस करके इसको पहले बंद कर लीजिए, यह जो डिजाइन है, वो काफी कॉमन डिजाइन है, काफी सालों से यही डिजाइन बनती भी आ रही है, और यह बहुत सिंपल डिजाइन है, बट देखने में बहुत ज् ही लगती है, तो आप कॉंगोटे से प्रेस करते वे देखे इसको इस तरह अंदर लेके जाना है, फिर से यही स्टेप रिपीट करना है, और लास्ट में थोड़ा एक्स्ट्रा डू जो है वो निकाल दे और फिर से साइड से बहुत अच्छे से इसे पैक कर दे, तो इसी त अब जल्दी से हम इसे फ्राइ कर लेते हैं, तो इतने मिक्षर और डू से टोटल जो है अठारा से उननिस गुजिया बन जाती है, थोड़ी सी गुजिया एक अलग प्लेट में रखी वी है, तो गुजिया फ्राइ करने से पहले आपको बना लेना है चासनी, तो यहां पे बरतन ले लिजिए, फिर उसमें आप डाल दे, वन एड़ाफ कप चीनी, शुगर, और वन कप प्लस वन फॉर्थ कप मैंने इसमें डाला है पानी, तो पानी जो है वो थोड़ा सा हम कम लेंगे, उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूं, वन टी स्पून जितना इलाइची पा और इसे हम जल्दी से रख देते हैं, गैस पे गरम होने के लिए, तो ये दिखे, मैंने इसे गैस पे रख दिया है, इसको कंटिनूसली चलाते रहेंगे, अभी गैस का जो फ्लेम है, वो हाई है, जब तक चीनी मेल्ट नहीं हो जाती, तो गैस का फ्लेम आप हाई रखे, औ इसको कंटिनूसली इसे तरह चलाते वे दो मिनट के लिए पका लेंगे, ताकि ये जो चासनी है, थोड़ी सी गाड़ी हो जाए, हमें इसमें कोई तार नहीं बनाना है, बेसिकली इसकी जो चासनी रहती है, वो गुलाब जाब उनके चासनी जैसी ही रहेगी, चिप-चिप आप हातों में लेके देखेंगे, तो आपको पता नहीं जलेगा, और हाथ भी जल सकता है, तो ये हमारी चासनी हो गई है, तो गयास मैंने बंद कर दिया और इसे ढग देते हैं, तो फ्रेंट्स, आज मैं गुजिया को यहाँ पे घी में फ्राइ करने वाली हूँ, आप इस इसे ओयल में भी फ्राइ कर सकते हैं, बट गी से काफी अच्छा टेस्ट आता है, जो गी है, वो मेडियम होट होना चाहिए, जब आप गुजिया डालते हो, तो ये देखे, साइड से एकदम छोटे-छोटे से हलके से बबल्स आ रहे हैं, मिला हमारा जो तेल या गी है, वो एकदम अच्छे से गरम हो रखा है, जब आप गुजिया इसमें डालते हैं, तो गी हमारा जो है, मेडियम होट ही होना चाहिए, अगर आपने हाई फ्लेम पे या फिर बहुत जादा गरम गी में इसे डाला, तो जैसे आप गुजिया डालोगे, इसके उपर बहुत सारे तो ये देखी हमारे जो गुजिया है, वो अपने हाप फ्राई होके उपर आ गए हैं, तो बस अब आप इसको एकदम हलके हाथ से स्पून या फिर फोक यूज करते वे इसे टर्न करें, तो बहुत ही हलके हाथ से इसे टर्न करना है, और एक बार टर्न करने के बाद अब हम इसे बार बार टर्न नहीं करना है, तो एक साइड से जब ये पूरा सिक जाएगा, उसके बाद अब हम इसे टर्न करेंगे, तो ये साइड में जो जाग देख रहे हो न वो भी बहुत कम हो जाएंगे थोड़ी देर में, अफ्टर 5-6 मिनट्स जो गुजिया है वो एक से बहुत अच्छे से सिक चुकी है, ब्राउन हो गई है, तो इसे दिखे इस तरह जो है आपको पलट लेना है, और दूसरी साइड भी हम इसी तरह जो है फ्राइ होने देंगे, गैस का फ्लेम मैंने स्टार्टिंग से स्लो टू मेडियम की बीच में रखा है, अगर आपको लगता है कि आपको ओईल या गी जो है ज्यादा गरम है स्टार्टिंग में जब आपने गुजिया डाला था, तो फिर गैस का फ्लेम आप बिल्कुल स्लो रखिएगा, आफ्टर थ्री टू पोर मिनिट्स हमारे दूसरे साइड से भी जो गुजिया है वो अच्छे से फ्रा चासनी ये सोक नहीं कर पाएगा, एक बैश को फ्राई होने में कम से कम 12-15 मिनट लग जाते हैं, जब आप गुजिया को चासनी में डिप करेंगे तो गुजिया जो है बहुत जादा गरम होनी जाहिए लेकिन चासनी जो है वो हलकी गरम होनी जाहिए, इसलिए चासनी को हम पहले बना के रख लेते हैं ताकि वो हलकी सी ठंडी हो जाए, जब आप गरम गरम गुजिया इसके अंदर डालेंगे तो ये देखे इसमें से बहुत सारी बाफ़े निकलेगी और अगर गुजिया और चासनी दोनों ही गरम रहे तो क्या होगा कि ये बहुत जादा चासनी पिलेगा और ओपर की जो ये गुजिया की लेयर है ना वो फट भी जाएगी मतलब बहुत जादा सौफ्ट हो जाएगी तो चैसे साथ गुजिया डालने के बाद देखे इस तरह जो है पलट लेना है और चासनी में हमें सिर्फ दो से तीन मिनट इसे डिप करना है बहुत ज जाता चासनी पी लेते हैं और फिर जब आप इसे तोड़ोगे तो इसमें सिर्फ और सिर्फ चासनी ही निकलती है आफ्टर टू मिनिट्स मैं जो गुजिया है वो बाहर निकाल रही हूं और इस तरह छनी पर रख रही हूं ताकि जो एक्स्ट्रा सोगल सिरफ है वो निकल और फिर इसे आप एक प्लेट में रख दे तो फ्रेंज यह अभी काफी गरम होते हैं इसलिए आपको इनको अलग अलग ही रखना है एक के उपर एक नहीं रखे तो फ्रेंज इसके उपर मैंने लगा दिया है सैफ्राउन केसर और इसे मैं थोड़ा ओल डेकोरेट कर लेती ह तो मैं आपे लगा रही हूं पिस्ता आप चाहे तो अपने पसंद के कोई भी ड्राइफ्रूट्स लगा सकते हैं बादाम का जो आपको पसंद हो तो एक जो गुचिया है मैं तोड़के दिखाती हूं यह दिखे सिर्फ दो मिनट हमने रखी थी और इसने कितना अच्छे से जो है चासनी पी लिया है बहुत जादा टेस्टी बने है अगर फ्रेंड्स आपको रेसिपी जो है यूसफुल लगी है तो मेरी चैनल को करे सब्सक्राइब और मुझे कॉमेंट करके जरू बताए कि आपको यह रेसिपी जो है कैसी लगी है मैं मिलती हूं नेक्स्ट वीड बाइ टिक के थांक यू